हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं और सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाएं। आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। डेली साढ़े बारह बजे आपके लिए खूबसूरत सी क्लास आती है जिसका नाम है crack the math. एक सौ बयासी नंबर हम सेशन आज कवर कर रहे हैं और आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग ये सेशन लगने वाला है। मेरे साथ मेरे नए फाउंडेशन बैच में अगर अभी तक नहीं जुड़े हो तो जुड़िए बिना किसी देरी के। एसएससी एग्जाम में आपको जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है, चौबीस महीने का बैच लेना है और Sahil ten as a code लगा देना है। अब जैसी साहिल टेन आप एज ए कोड लगाएंगे, अप्लाई करके आपको डिस्काउंट मिलेगा। प्रोसीड टू पेपर जाकर आप अपना पेमेंट कर सकते हैं और अपने पॉइंट्स को रिडीम कर सकते हैं। तो आप इस मौके को बिल्कुल भी ना जाने दें। Sahil ten as a code लगाकर Unacademy पर आज ही अपने सब्सक्रिप्शन को पक्का कर लें और मेरे साथ तैयारी में लग जाएं। रात को आठ बजे आपका मॉक टेस्ट होता है, लगातार आपका हो रहा है, और साथ के साथ आपकी जो तीन बजे आज टेस्ट होने वाला है सिंपल इंटरेस्ट का, वो भी जरूर आप देंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। होमवर्क के क्वेश्चन से अगर शुरुआत करें तो ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है जहां लेसे पे पूछा गया है ए की अधिकतम पावर भी लेनी है, बी की भी अधिकतम पावर लेनी है और सी की भी अधिकतम पावर लेनी है। तो ए क्यूब, बी क्यूब और सी स्क्वायर। एक बैग में 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के हैं, तो 25 पैसे हो गया, 10 पैसे हो गया, 5 पैसे हो गया। यह एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, तो ये हो गया सर 25 और ये हो गया सर 20 और ये हो गया सर 15। तो कुल मिलाकर हम बोलते हैं 40 और 20 60, 60 रेशो बराबर 30 रुपया। और मैं इसको तीस हजार के करना चाहूंगा बराबर, क्योंकि रुपीस को पैसे में बदल दिया तो एक बराबर आपका 50 आ गया। तो पांच पैसे के कितने सिक्के होंगे? तो पांच पैसे के अगर सिक्के की बात करें तो तीन सिक्के होंगे और डेढ़ सौ आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Next, cot square theta minus cosec square theta. तो हम ये कह सकते हैं one plus cot square, one plus cot square बराबर होता है कॉसेक स्क्वायर, और सेक स्क्वायर की भी हम चर्चा कर सकते हैं इस बिहाफ पर, ठीक है। या फिर हम ये चाहें कि हम कॉमन ले लें तो ज़्यादा बेटर भी है। यहाँ पर हम इसको कॉट को क्या लिख सकते हैं, cos square theta upon sine square theta कह सकते हैं ना, माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब कॉस स्क्वायर थीटा अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा one minus sine square theta upon sine square theta. तो ऑलरेडी ये अपना क्या बन गया, ये कॉस कॉस स्क्वायर थीटा बन गया और ये कॉस फोर थीटा हो जाएगा। जब निकलेगा तो ये हो जाएगा cos square theta cos theta upon sine theta into cos theta.
तो यहाँ आपका जो राइट आंसर आने वाला है वो आने वाला है कॉट थीटा और cos theta, option number C. Next question सोलह आ रहा है ना, तो इसको आप दो की पावर चार लिखेंगे तो दो की पावर चौसठ और दो की पावर दशमलव छत्तीस, आधार बराबर बेस जुड़ जाएगा दो की पावर एक, आंसर आएगा दो, डी। डी आपका इसका राइट आंसर होने वाला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। आइए, सिंपल क्वेश्चन है। डेढ़ सौ और 130 मीटर लंबी दो ट्रेन एक दूसरे को विपरीत दिशा में पार करती हैं 7.2 सेकंड में। ये आ गया सर 280 और 7.2 सेकंड अगर आप ले रहे हो तो बेहतर। चलिए, तो पार करती हैं और तो बोला जा रहा है दोनों ट्रेनों की गतियों का योग क्या होगा, तो दोनों की गतियों का योग ही निकल कर आएगा। चार से काटा अठारह बार, चार से काटा पच्चीस बार, और कुछ निकल के आ रहा है क्या? अच्छा, इसको ये बात और कह रहा है कि किलोमीटर प्रति घंटा में बता दो, तो ज्यादा मेरे लिए अब बेटर है। क्यों, अभी बताता हूँ। क्योंकि ये सेवन पॉइंट टू था तो बहत्तर, ये ऊपर दस ले गया। इसको अगर मैं किससे गुणा कर दूं, अठारह बटे पांच से, अठारह चौके बहत्तर, बीस से काट दो आराम से आप, एक सौ चालीस आंसर आ गया, वन फोर्टी। बदलना जरूरी है। करिए अगला क्वेश्चन। एक खराब वस्तु जिसका मूल्य बारह सौ रुपये है, पंद्रह परसेंट की हानि पर बेचा जाता है। यदि मूल्य में पाँच और पाँच परसेंट की कमी हो जाती है तो विक्रय मूल्य क्या होगा? तो बारह सौ रुपये अगर उसका मूल्य है तो पंद्रह परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, तो पंद्रह परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, बारह पंजे साठ, एक सौ अस्सी रुपये कम हो जाएगा, यानी कि ग्यारह सौ बीस, ओहो एक हजार बीस। मूल्य में और पाँच परसेंट की कमी हो जाती है तो विक्रय मूल्य क्या होगा? अगर इसमें इसका पाँच परसेंट निकालेंगे यानी कि एक बटे बीस निकालेंगे तो इक्यावन रुपये और कम कर दो, नाइन सिक्सटी नाइन डी। सक्सेसिवली भी कर सकते थे। नेक्स्ट, टेन अल्फा बराबर रूट टू माइनस वन है, तो आप ये जानते होंगे कि टेन अल्फा और कॉट आपस में एक दूसरे के इन्वर्सली होते हैं, यानी कि कॉट अल्फा बराबर अपने आप आपका रूट टू माइनस वन हो जाएगा। यहाँ अगर आप रखोगे तो root two plus one minus root two plus one, यानी कि रूट टू से रूट टू कट गया तो टू आपका उत्तर हो गया। नेक्स्ट, तेईस सही तीन दो बटे सात मीटर लंबाई की पंद्रह छोटी छड़ों को जोड़कर एक बड़ी छड़ बनाई गई, बड़ी छड़ की लंबाई कितनी होगी? तो यानी कि सर जोड़कर को कोई लॉजिक नहीं है, केवल ये समझ लीजिए कि गुणा किया गया है। तरीका देखना शानदार तरीका। तो तेईस गुणा पंद्रह कर दिया और प्लस तीस बटे सात, क्यों? क्योंकि बीच में ये प्लस होता है इनबिल्ट, ये इससे गुणा होगा और ये इससे गुणा होगा, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दूनी तीस और चार चौंतीस प्लस सात चौके अट्ठाईस और दो बटे सात, तो तीन सौ उनचास दो बटे सात आपका सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर सी। फ्रैक्शन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट, बोला जा रहा है कि यह एक समीकरण है जिसमें मूलों में से एक x बराबर दो है तो दूसरा मूल क्या होगा। यदि एक मूल x बराबर दो है तो दो का स्क्वायर छह दूनी बारह प्लस का k बराबर शून्य कर दो, यानी कि k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी। तो x स्क्वायर माइनस का छह एक्स प्लस का आठ बराबर शून्य मैंने रख दिया। अब आठ के ऐसे टुकड़े करें इसे जोड़ने पर छह आ जाए, बोले चार और दो, यहां माइनस है तो दोनों प्लस होंगे, तो एक अगर दो है तो दूसरा जो मूल होगा वो स्वतः ही चार हो जाएगा। नेक्स्ट, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 202 में से घटाने पर एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो? वह संख्या कौन सी है जिसे 202 में से घटाने पर पूर्ण वर्ग प्राप्त हो? तो 10 घटाओगे तो हो रहा है क्या? 202 में से अगर 8 घटाओगे तो हो रहा है क्या? 202 में से अगर 14 घटाओगे तो हो रहा है क्या? 202 में से अगर 6 घटाओगे तो हो रहा है क्या? फर्क पड़ता है ना। एक सौ छियानवे ये बन रही है भाई, 6। नेक्स्ट, किसी वृत्त की चाप की लंबाई वृत्त की परिधि की दो बटे नौ है, तो वृत्त की परिधि टू पाई आर होती है इंटू दो बटे नौ आपकी क्या है, चाप की लंबाई है। ठीक है, तो यदि वृत्त के केंद्र पर चाप के द्वारा बनाए गए कोण का माप डिग्री में क्या होगा? तो यार देखो सिंपल सा लॉजिक है, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आपको 360 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो यहाँ डायरेक्ट पता लग जाएगा 80 डिग्री, क्योंकि है तो वो टू पाई आर के रेस्पेक्ट में ही, तो 80 डिग्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है my dear, logic clear होना चाहिए, क्योंकि जब लॉजिक क्लियर होता है तो सारी चीजें अपने आप सुधर जाती हैं। नेक्स्ट, वैल्यू एडेड टैक्स शामिल करने पर टेलीविजन का मूल्य चौदह हजार रुपये हो जाता है। यदि वैल्यू एडेड टैक्स बारह परसेंट है तो एक सौ बारह परसेंट बराबर आपका चौदह हजार है, चौदह सत्ते एक सौ बारह, तो टेलीविजन की कीमत कितनी हो जाएगी ये आप जरा बता दें, या गड़बड़ है?
चौदह अट्ठे एक सौ बारह होता है यार, आठ चौके बत्तीस, चौदह सोलह सत्ते एक सौ बारह होता है, चौदह अट्ठे होता है, तो आठ बार गया एक सौ पच्चीस आंसर आएगा बारह सौ बारह हजार पाँच सौ। ठीक है my dear student, किसी को कोई तकलीफ तो नहीं आ रही है? चलिए हाँ नेक्स्ट, समय सीमा समाप्त हो गई है। देखिए जरा, एक आदमी चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो उसकी रेलगाड़ी एक घंटे पहले छूट जाती है सर। अगर वह चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो एक रेलगाड़ी एक घंटे पहले, मतलब रेलगाड़ी एक घंटे पहले छूट जाती है। यदि वह अपनी चाल को बढ़ाकर पांच किलोमीटर प्रति घंटा कर देता है तो चौबीस मिनट पहले छूट जाती है। तो उसके समय बताइए, सॉरी कितना चाल से चलना होगा कि वह स्टेशन पर सही समय पर पहुंच सके। तो टाइम का दिक्कत है, तो टाइम का है तो मैं सीधा सीधा रेशो मेथड लगाऊंगा। ये चार है और ये पांच है, टाइम का रेशो हो जाएगा पांच और ये चार। समय कितना बच गया, एक रेशो किसके बराबर हो गया, एक घंटे पहले और चौबीस मिनट पहले, यानी कि ये हो जाएगा छत्तीस मिनट। यानी कि यहाँ एक्चुअल टाइम कितना लग रहा है, एक सौ अस्सी मिनट, जबकि तीन घंटे जो अपना टाइम लग रहा है वो एक्चुअल टाइम है। ये सही है क्या? नहीं, ये तो चार से चल रहा है तो एक घंटे पहले छूट जाती है उसकी रेलगाड़ी, पहले ही निकल गई एक घंटे, यानी कि उसको तीन घंटे लग रहे हैं, रेलगाड़ी दो घंटे पहले निकल रही है। किस चाल से चलना हो चाहिए जिससे कि स्टेशन पर वह सही समय पर पहुंच जाए? तो कहने का मतलब उसको जो कवर है वो करनी चाहिए दूरी, तो दूरी कितनी हो गई, बारह किलोमीटर। बारह किलोमीटर अगर दूरी है तो वह दो घंटे में पहुंचना चाहिए कैसे भी करके। भाई ऑब्वियस सी बात है, एक घंटे छूट रही है ना ट्रेन उसकी, तो वो दो घंटे में कैसे भी करके पहुंचेगा ना, तब जाके बात बनेगी, वरना बात ही नहीं बन पा रही है। तो उसकी रफ्तार होनी चाहिए छह किलोमीटर प्रति घंटा। सर दूरी कैसे आई, तीन घंटे इंटू चार, स्पीड चार है ना और तीन घंटे लग रहे हैं, तो बारह किलोमीटर की तो दूरी है, लेकिन वो एक घंटे पहले छूट जाती है। अरे यार एक घंटे लेट हो गया, इसका मतलब अगर उसको एक घंटे पहले पहुंचना है तो तीन घंटे की बजाय दो घंटे में पहुंचना है, तो अपनी स्पीड चार की बजाय छह रखनी पड़ेगी। ऐसे कॉमन सेंस लगा के काम किया करो आप। नेक्स्ट, दो वर्ष के लिए चार साल का चार परसेंट की रेट से साधारण ब्याज की दर से मूलधन इतने रुपए पर अर्जित ब्याज, तो मूलधन छत्तीस सौ पचहत्तर रुपए पर अर्जित ब्याज कितना हो जाएगा? आठ परसेंट। मैं कैलकुलेशन का ही आपको तरीका सलीका बताने वाला हूं। इसको आप छत्तीस से ही तीन बटे चार लिख दो, कोई रोकने वाला नहीं है, गुणा आठ। तो छत्तीस चौके आपको कोई करने की जरूरत नहीं है आपको, आप बस बढ़िया तरीके से देखो, एक सौ चौवालीस, एक सौ सैंतालीस बटे चार इंटू आठ, चार से काटा दो बार, सात दूनी चौदह, दो सौ चौरानवे आ रहा है क्या? आ तो रहा है भाई, ये आंसर आ जाएगा दो सौ चौरानवे। कैलकुलेशन का तरीका देखा आपने, ये एक टॉप क्लास कैलकुलेशन का तरीका होता है जहां आप कर सकते हो और वो करना भी चाहिए जिससे कि कैलकुलेशन और ज्यादा आसान बनने लगे। आंसर दीजिए। निम्न में से कौन सा को प्राइम है? को प्राइम वो होता है जिनका एच सी एफ एक हो। इसका भी एच सी एफ एक है क्या? नहीं है। इसका एच सी एफ एक है क्या? यस। इसका है क्या? नहीं है। इसका भी नहीं है। तो आंसर बी होगा, केवल एच सी एफ एक होना चाहिए। नेक्स्ट, यहां ये डिवीजन है बस, बाकी सब प्लस माइनस जो भी दिख रहा है वो है। देखिएगा, बोला जा रहा है सर जो भी हिसाब किताब है वो आपके सामने है। चार दूनी पहले डिवाइडेड बाई टू होगा और दो दूनी चार, दो दूनी चार और तीन सात माइनस एक छः, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस में से छः गया तो बाईस, बाईस दूनी चौवालीस, सोलह माइनस पाँच चौवालीस, सोलह माइनस पाँच प्लस चौवालीस, पचपन, फिफ्टी फाइव आंसर आ गया। नेक्स्ट।
चलिए कैसे करेंगे डियर, देखिएगा। एक आयतकार पार्किंग स्थान को इसकी तीन भुजाओं को पेंटिंग करा के चिन्हित किया जाता है। यदि पेंटिंग ना की गई तो भुजा की लंबाई नौ फीट है और पेंटिंग की गई तो भुजा की लंबाई सैंतीस फीट है। तो पार्किंग स्थान का क्षेत्रफल वर्ग फुट में कितना होगा यह आपको बताना है। तो देखिएगा, हाँ चलिए बहुत बढ़िया तरीके से करने वाले हैं। भुजा की लंबाई कितनी है, नौ फीट। पेंटिंग की गई भुजा की लंबाई जो है वो थर्टी सेवन है, यानी कि आपके सामने L प्लस टू बी बराबर कितना होगा, थर्टी सेवन फीट। ठीक है, तो L बराबर अगर लगाओगे तो मोटाई निकल कर आ जाएगी, वो कितनी आ रही है, अट्ठाईस और नौ, हाँ सैंतीस, तो ये आ गया चौदह, तो चौड़ाई निकल कर आ गई चौदह। तो आपसे एरिया पूछा गया है तो चौदह इंटू नौ एक सौ छब्बीस feet square, one twenty six feet square. Next देखिएगा, एक वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर प्राप्त लाभ उतने में बेचने पर हानि के बराबर है, तो क्रय मूल्य क्या होगा? तो 1850 प्लस 2540 90 का हो जाएगा फोर थ्री नाइन जीरो बटे दो, तो दो दूनी चार, दो एकम दो, दो नाम अट्ठारह, दो पंजे दस, two one nine five, option number B. Next देखिए, ये है गजब का प्रश्न, आ जाइए। एक्स, एक्स की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर, सुनना जरा, नीचे आ रहा है एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर इनटू में माइनस का टू। अगर इसको मैं इसे गुणा भी कर दूं तो कोई टेंशन नहीं है अपन को, क्योंकि ऊपर कुछ बनेगा ऐसा जो आपके सोच को पलट कर रख देगा दो सेकंड के अंदर अंदर। होल स्क्वायर, और उसका वर्गमूल ले लूंगा मैं, कोई टेंशन नहीं है क्योंकि वर्गमूल ही निकालना है। तो ये बन रहा है x square plus minus Y square का होल स्क्वायर, तो अंडर रूट निकल जाएगा बाहर और ये एक्स वाई, और आपको जब सॉल्व करने पर आएगा आंसर तो ये हो जाएगा sir x upon y minus y upon x. मजा आ गया। विकल्प नंबर सी का आप चयन कर जाएंगे हमारे साथ। बुक आ गई ना? हाँ, तो बस मस्त तरीके से पढ़ाई करो, सेट लगाओ। अगला प्रश्न, एनटीपीसी सीबीटी टू की बुक आपके लिए भी ठीक है। और कुछ बच्चे, हाँ ये बात भी कर सकते हैं हम, इतना दिमाग क्यों लगाएं, डायरेक्ट भी तो दिख रहा है। ये x upon y minus y upon x का तो पहले से ही होल स्क्वायर है, तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 440 है सर, परिधि दे रखी है तो रेडियस आपकी आ गई सात, आधार के, हाँ तो रेडियस आ गई सात, तो आयतन कितना हो जाएगा? वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालते हैं टू पाई आर, यानी कि वही टू पाई आर ही तो होती है परिधि। एच बराबर 440, एच बराबर आ गया 10, तो आयतन pi r square h, pi r square कितना हो जाएगा एक सौ चौवन, एच की वैल्यू 10, 1540। यार ये चार्ट ने बहुत आसान कर दिया है ना, चार्ट की वजह से कितना आसान हो गया। देखो एक सौ चौवन भी डायरेक्टली आ गया क्योंकि रेडियस सात है तो पाई आर स्क्वायर एच ही तो होता है, पाई आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई दो मिनट के अंदर अंदर। ठीक है my dear, मजा आया आप लोगों को? जल्दी से मुझे बताओ। सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ये आपका क्या है, आपके पूरे कंप्लीट सेट हैं होमवर्क में जो आपको करने होते हैं हमेशा की तरह, है ना। चलिए आज क्या क्या होने वाला है आपका लिए, दोपहरी में तीन बजे सिंपल इंटरेस्ट का मेगा टेस्ट होगा, तैयार रहना, मजा आ जाएगा, ये मैं कह रहा हूं। और 2 अक्टूबर यानी कि आज रात को 8 बजे मॉक टेस्ट होगा। Unacademy पर मेरे साथ आप साहिल टेन कोड लगाकर मेरे सब्सक्रिप्शन के साथ जुड़ सकते हैं और जुड़िए और एक ऐसी तैयारी करिए जो अलग लेवल की हो, मजा आ जाएगा आपको पढ़ने में। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है एसएससी एग्जाम में, उसके बाद आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर 24 महीने का बैच लेना है और Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है। प्रोसीड टू पेपर जाकर जैसे ही पेमेंट करोगे, प्रोसीड टू पेपर जाकर आपका पेमेंट हो जाएगा, Sahil ten as a code लगाकर आप जुड़ जाओगे। मजा आने वाला है, ये आपको बिल्कुल निश्चित तौर पर मैं बता देता हूं। Ask a doubt feature, raise hand feature, ये सारे फीचर आपको मिलेंगे और एक टॉप क्लास कंटेंट मिलेगा। मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में आप जुड़िए और टेलीग्राम पर भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो all the very best, take care. Link मैं कमेंट सेक्शन में डलवा दूंगा। तब तक के लिए bye bye, love you all.